नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है NAREN और आप देख रहे हैं boletotech। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं उन पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है जानना अगर आप एक bike spare parts business शुरू करने वाले हैं तो। आज हम डिस्कस करेंगे कि आपको क्या नहीं करना है और क्या करना है, दोनों बारे में बात करेंगे आगे इस वीडियो में। वीडियो में आगे चलने से पहले आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो करना क्या है, आपको लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुँचे। तो शुरू करेंगे दोस्तों। बात करूँ मैं अगर, तो बहुत सारे लोग जो व्यूअर्स हैं वो चाहते होंगे bike spare part business शुरू करना। क्यों ना करना चाहें? क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल business है। क्योंकि आप सब लोग जानते हैं जितना एक नई bike खरीदने में प्रॉफिट नहीं है, उतना उस bike की सर्विसिंग में, spare parts में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है। क्योंकि bike सिर्फ एक बार आप खरीदते हैं, सर्विसिंग आप देखिए कितनी बार कराते हैं। आप अपनी खुद की bike की सर्विसिंग कितनी कराते हैं और कितनी जितनी बार सर्विसिंग कराते हैं, कितना बार आप पे करके आते हैं। अगर मैं लोकल स्टोर्स की बात करूं, जो आपके आसपास के जो लोकल शॉप्स हैं, अगर वहाँ पे आप सर्विस कराते हैं तो कम से कम आठ सौ हज़ार रुपया तो आप लोग दे के ही आते हैं, ठीक है। इसीलिए spare parts business लोग इतना करना चाहते हैं और इतना प्रॉफिटेबल business ये है। तो आप में से बहुत सारे लोग ये करना चाहते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है कि यार कैसे करूँ, कहाँ करूँ, समझ नहीं आ रहा, ये नहीं आ रहा, वो नहीं आ रहा। तो उसके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी जहाँ मैंने बताया था कि इसमें इन्वेस्टमेंट कितना लगने वाला है, जगह कितनी चाहिए, आपको फुल डिटेल में मैंने एक वीडियो बनाई हुई है। अगर आपको देखनी है तो माई कार्ड में छोड़ रहा हूँ, प्लीज़ उसको ज़रूर वॉच कीजिए। अब बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो है, बहुत ज़्यादा प्यार उसको आपको वीडियो मिला है मुझे, और मैं चाहूँगा कि एक बार आप वो वीडियो भी ज़रूर देखिए, ठीक है। अभी हम डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। 2021 चल रहा है, ठीक है, और आज के सिनेरियो के टाइम से बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। लेकिन bike सर्विसिंग या मैं सर्विस सेक्टर की बात करूँ तो वो थोड़ा भी चेंज नहीं हुआ। सर्विसिंग में हमेशा ही प्रॉफिट है। मैन्युफैक्चरिंग से ये मैं हमेशा ही इसका पक्षधर रहा हूँ और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके सर्विस सेक्टर business या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर business, वो भी आप देख सकते हैं। I card में वो भी छोड़ दूंगा। क्यों मैं बोलता हूँ कि सर्विस सेक्टर में इतना पैसा, तो इस बात को इस तरीके से समझते हैं सर्विस सेक्टर के अंदर पैसा ज़्यादा क्यों है, ठीक है। सर्विसिंग आपको बार बार करानी है, आपने स्किल का पैसा ले रहे हैं, आप मैन्युफैक्चरिंग एक बार करके नहीं सेल कर रहे हैं, और सर्विसिंग आप सर्विस आप servicing bike spare parts business के अंदर या bike सर्विसिंग के अंदर कैसे आती है, ठीक है। आप, आप सर्विसिंग कर रहे हैं एक bike की अपने लोकल स्टोर में, ठीक है, और आप सेम सर्विसिंग करा रहे हैं अपनी bike की एक शोरूम में, तो आपको पैसा ऑब्वियस सी बात है शोरूम में ज़्यादा देना पड़ेगा। क्यों देना पड़ेगा? क्योंकि वो चीज़ आपको लगता है आप उस पर ट्रस्ट करते हैं और उसके ज़्यादा पैसा पे करके आएंगे और ईजीली आप पे कर देंगे, ठीक है। और सेम चीज़ अगर आप लोकल स्टोर में कराते हैं तो आप शायद वहाँ उतना पैसा पे नहीं करें, क्योंकि वो सर्विसिंग की जो चीज़ है वो आपसे मांगेगा ही नहीं उतना, क्योंकि उसे पता है कि आप कुछ कंपैरिजन होना चाहिए दोनों जगह पे, क्योंकि उन्होंने इन्वेस्टमेंट ज़्यादा किया है, प्रमोशन ज़्यादा किया है, कंपनी का ब्रांड है, चीज़ है, वो अलग चीज़ें हैं, डिपेंड करती है। अब भले ही वो सेम बंदा क्यों ना हो जो यहाँ काम कर रहा है वहाँ काम कर रहा है, लेकिन फिर भी वो चार्ज नहीं कर सकता उतना। तो डिपेंड करता है इस चीज़ के ऊपर भी। तो हम बात कर रहे थे bike सर्विसिंग के बारे में, bike सर्विसिंग spare parts के बारे में। आपको अगर शुरू करनी है तो आपको क्या चीज़ें हैं जो ध्यान रखनी है। नंबर वन की बात करता हूँ तो सबसे पहले बात आपको पता होना चाहिए कि आपके एरिया में होलसेलर कहाँ है। होलसेलर जब तक नहीं पता होगा आप लोगों को तब तक आप business नहीं कर सकते। आपको होलसेलर के बारे में जानना है तो उसके लिए आपको करना है कि आपके जो लोकल शॉप्स है जहाँ bike बनती है वहाँ उनसे आप पूछ सकते हैं। अगर वो भी नहीं बताते तो आप मैकेनिक से पूछ सकते हैं। मैकेनिकों को बहुत सारी चीज़ें पता होती हैं और आपको कुछ पता करना हो तो सिंपल सी बात है, आप पता कर ही लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। सब कुछ तो वीडियो के अंदर नहीं होता सकता है कि आपको थोड़ा बहुत तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी इन चीज़ों को लेके। आप अपने लोकल स्टोर्स में जाइए, लोकल एरिया के आसपास जाइए, वहाँ पे आपको ज़रूर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपको कहाँ से spare part लाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना। सेकंड पॉइंट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है एरिया। आपको खोलनी कहाँ पे है bike spare parts की दुकान, वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। आप एक सोसाइटी के पास खोल सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आपके आसपास और भी शॉप्स होनी चाहिए। क्योंकि क्या होता है ना कि आप हम देखें देखते होंगे अपने एरिया में कि जहाँ एक दुकान खुली हुई है एक पर्टिकुलर चीज़ की, फॉर सपोज bike की, तो वहाँ पे तीन चार दुकानें और खुल जाती हैं और वहाँ पे उस तरीके मतलब इस तरीके का स्पेशलाइज मार्केट बन जाता है। कपड़े की दुकान अगर खुलती है तो चार पांच दुकानें वहाँ खुल जाती है, उसके बाद कपड़े कपड़े की दुकानें खुल जाती है। सेम मैं ऐसे बात करूँ तो फूड की, खाने की दुकान खुलती है तो आसपास भी खाने की दुकान खुलती रहती है। तो आपको करना क्या है, अगर आपके पास चॉइस है तो जहाँ पे bike spare parts की दुकान है वहाँ पे आप लोग ओपन कर सकते हैं। कुछ नहीं करना, आपको ऐसा लग रहा है कंपटीशन बढ़ेगा, ऐसा कुछ नहीं बढ़ेगा। बाइक्स बहुत हैं सर्विसिंग करने के लिए, आप बहुत प्रॉफिट कमाने वाले हैं, ज़्यादा इसका लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। कंपटीशन आपके फील्ड में है, लेकिन आपकी डिमांड ही इतनी ज़्यादा है कि आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको वही खोलनी है। एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ऐसा ना हो कि आपने सूर वीरान कहीं खोल दी, सोचा कि चलो ठीक है यार यहाँ पे आराम से मैं सर्विसिंग करूँगा, ये करूँगा, और वहाँ पे बाइक्स ही नहीं आ रही है, वहाँ पे बाइक्स है ही नहीं किसी के, बहुत कम लोगों के पास है, सर्विसिंग कराने आते हैं, आपको क्या देंगे, आप वो क्या लेंगे, आप क्या कमाएंगे उसके अंदर। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको एरिया बहुत ज़्यादा मैटर करता है इस चीज़ के अंदर।
थर्ड, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट, मैकेनिक। मैकेनिक बहुत ज़रूरी है। मैकेनिक अच्छा होना चाहिए, उसे सारा काम आना चाहिए, spare part की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, कौन सा part किसको लगता है, मतलब एक एक्सपीरियंस bike सर्विस मैकेनिक आपके पास होना चाहिए। आप उसको सैलरी पे रख सकते हैं, उसे कमीशन में रख सकते हैं, वो आपको खुद ही डिसाइड करना पड़ेगा। स्टार्टिंग में मैं आपको बोलूँ तो आप कमीशन में ही रखिए, क्योंकि यार सिंपल सी बात है, मेरे पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप मुझे सैलरी में देंगे तो मैं सैलरी कितनी मांगूंगा। अगर मैं, अगर मुझे ऑफर होगा कि यार ठीक है जितनी बाइक्स आएंगी उसमें आपका इतना कमीशन होगा ही होगा, तो ऑब्वियसली बात है मैं भी थोड़ा फ्रीली फील करूँगा और मैं थोड़ा सा जानूंगा कि मेरे को भी ऐसा लगेगा कि अपनापन सा लगेगा उस दुकान के अंदर। तो मैं आपको प्रेफर करूँगा, आपको सलाह दूंगा कि आप स्टार्टिंग में कमीशन बेस पे मैकेनिक रखिए और छोटे मोटे सीखने वाले लड़के आपके पास ईजीली आपको फ्री में आ जाएंगे आपके पास उस मैकेनिक सीखने के लिए, कि आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि लड़के ढूंढने की, ये करने की, वो करने की, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आसपास के जो लड़के होते हैं वो सीखने के लिए, क्योंकि ये सब चीज़ें जो होती है ना बिना उस्ताद के या फिर मैकेनिक को जो वो लेमन लैंग्वेज में उस्ताद ही बोलते हैं, तो उनसे सीखने के लिए ये लोग आते हैं और फ्री में सीखते हैं, ठीक है। आपको इसमें लोड लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस मैकेनिक अच्छा होना चाहिए क्योंकि वो ही आपकी रीढ़ की हड्डी है। और एक सजेशन मैं आपको देना चाहूँगा कि अगर आपको business स्टार्ट करना ही है तो पहले आप थोड़ा मैकेनिकल काम सीख लीजिए। bike का काम सीखने के बाद भले ही आपको छः महीने बाद शुरू करें, एक साल बाद शुरू करें, थोड़ा मोड़ा ज्ञान तो आपको भी होना चाहिए, नहीं तो अदरवाइज़ होगा क्या कि मैकेनिक जो है पूरा आपको कमांड करेगा। मतलब अगर वो बोलेगा कि मैं जा रहा हूँ छोड़ के, तो आपकी कल से तो आपकी दुकान ही बंद हो गई, कोई करने वाला है ही नहीं। तो ऑब्वियसली बात है ऐसा करना कि आप पूरा टोटली डिपेंड ना हो पाए उसके ऊपर, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस business के अंदर। और सेम चीज़ अप्लाई होती है खाने पीने की या रेस्टोरेंट business के अंदर कि ये चीज़ ज़रूरी है क्योंकि वहाँ पे शेफ़ के ऊपर डिपेंड करता है सब चीज़, यहाँ पे मैकेनिक के ऊपर डिपेंड करता है, तो आपको भी अपना काम आना ही चाहिए। मोस्टली इन दो सेक्टर पर डिपेंड करता है, और कि ऑलमोस्ट तो सब में ही कर, सारे business में करता है, लेकिन ज़्यादातर डायरेक्टली ये क्लोज ही हो जाएंगे। अगर इनका शेफ़ चले गया और आपका मैकेनिक चले गया तो कुछ दिनों बाद आपका ख़त्म। तो अब मैं बात करूंगा चौथे पॉइंट की तरफ, वही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, रिलेशन। आपकी शॉप में कोई आता है सर्विस कराने के लिए, आप उससे अच्छे तरीके से बात करते हैं, उससे अच्छे तरीके से व्यवहार करते हैं, और आपको छोटा मोटा डिस्काउंट भी आप इजीली दे सकते हैं उसे स्टार्टिंग रिलेशन बनाने के लिए, क्योंकि रिलेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि चार दुकानें उसके पास और हैं, क्यों वो चौथी दुकान छोड़ के आपके पास क्यों आएगा, रिलेशन ही मैटर करता है। तो रिलेशन अच्छे से बनाइए, अदरवाइज़ आप जो भी करें, आप सिंपल सी बात है, आपका मैकेनिक कितना भी अच्छा हो, लेकिन सामने से अगर आप बोले उसका ऐसे व्यवहार करेंगे तो वो नहीं आएगा आपकी दुकान पे, ऑब्वियस सी बात है। पांचवा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट अब थोड़ा सा यहाँ पे इशू हो जाता है कि आप लोग बोलते हैं कि हमें कम इन्वेस्टमेंट में शुरू करना है। इन्वेस्टमेंट कम में शुरू नहीं हो सकता business. क्यों नहीं हो सकता मैं बताता हूँ आप लोगों को। ये spare parts का business है, ये bike सर्विसिंग का business है, ठीक है। तो इसमें आपको सिंपल सी बात है, जो बेसिक बेसिक खर्चा भी करेंगे तो आप एक से लेके ढाई तीन लाख तक इसमें खर्चा आराम से हो जाएगा।
आप कितना भी करेंगे। और spare parts की दुकान है, ऑब्वियस सी बात है, आपकी दुकान में जितना ज़्यादा अच्छा से आप बनाएंगे, आपके शॉप में अगर सामान ही नहीं होगा तो bike मैकेनिक सर्विस कैसे करेगा? आपने बोला ठीक है मैं चार इंजन ऑयल ले लेता हूँ अभी, क्योंकि पैसा कम है, इन्वेस्टमेंट मैं करना चाहता हूँ, पाँच दस हज़ार शुरू करना चाहता हूँ, और आपने कोई चार पाँच का और, और इंजन ऑयल ख़रीद लिए और छठी bike आ गई तो क्या करेंगे आप? इंजन ऑयल ख़रीदने जाएंगे? जब आप आग लगती है तब आप कुआँ नहीं खो सकते। सिंपल सी बात है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लगता है इन चीज़ों के अंदर, और क्योंकि आपको पैसा पैसे को खींचता है, ये बात आपको नोटिस करनी चाहिए और दिमाग में डाल लेनी चाहिए कि आपकी शॉप अगर भरी हुई रहेगी, आपके शॉप में अगर सारा सामान होगा तब भी कस्टमर सेटिस्फाई होगा। उसके बाद रिलेशन, उसके बाद मैकेनिक अच्छा होना, उसके बाद आपकी लोकेशन, ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं। ये सब चीज़ें एक दूसरे को कंप्लीट करती हैं और आपका business जो है सक्सेसफुली चलेगा। नहीं तो कुछ दिनों बाद, पाँच छः महीने बाद आप फ्रस्ट्रेट हो गए, खुद ही शॉप शॉप बंद कर दोगे। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप एक business शुरू कर रहे हैं तो आप हमेशा ही उसको ऐसा समझिए कि मेरे को स्केल अप करना है, मुझे इसे वेंचर बनाना है, मुझे इसे business करना है, मुझे इसकी franchise ऑफर करनी है। तो आपको business ऐसे देखना चाहिए कि आपको ऐसे इसको स्केल अप करना है, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है, आप फेड अप हो गए, खुद ही आप उस business को बंद कर देंगे। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। अगर आपको शुरू करना है bike spare parts business तो उसके अंदर आपके लिए बहुत जानना बहुत ज़रूरी थे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट करके पूछ सकते हैं कोई सवाल है तो। लाइक करना बिल्कुल ना भूलो, सब्सक्राइब कर लिया होगा तो अच्छी बात है, नहीं करा होगा तो कर लीजिए। मेरा नाम है नरेंद्र, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में से बात करेंगे किसी और business या franchise के बारे में। देखते रहते boletotech. धन्यवाद।